आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो, आज का प्रश्न है कि एक बिंदु P x, y इस प्रकार गमन करता है कि उसकी निर्देशांक अक्षों से दूरियों का योग का मान बिंदु P की बिंदु A से दूरी के बराबर है। तो प्रथम चतुर्थांश में P के बिंदु पथ का समीकरण है। चलिए देखते हैं किस तरीके से इस प्रश्न को हम यहाँ पर हल करेंगे। तो देखिए, तो अगर हमारे पास कोई बिंदु है P, ठीक है, x, y, तो इस P बिंदु की जो दूरी होती है, है ना, P की दूरी x अक्ष से बराबर y होती है और P की दूरी y अक्ष से x के बराबर होती है। तो इसने क्या बोला है कि अक्षों से दूरियों का योग मतलब x प्लस वाई आएगा, ठीक है। तो यहां लिख देंगे हम कि अक्षों से अक्षों से दूरियों का योग जो कि हमारा किसके बराबर आ जाएगा, x धन y के बराबर आ जाएगा, ठीक है। अब यहां समझते हैं कि P की A से दूरी, अगर हमारे पास x1 y1 और x2, y2 अगर दो बिंदु होते हैं, अगर मैं इसको P बोल रहा हूं, इसको A बोल रहा हूं, तो जो PA दूरी है वो हमारे पास आती है वर्गमूल के अंदर, सूत्र है ये x2 माइनस एक्स एक का वर्ग धन y दो माइनस वाई एक का वर्ग, ऐसे। तो इसका मतलब हमारा P और A, P हमारे पास है x, y और हमारे पास A जो बिंदु है वो है ए कॉम, एक कॉमा एक, एक कॉमा एक। तो हमारे पास PA जो दूरी आएगी वो आ जाएगी वर्गमूल के अंदर x ऋण एक का वर्ग धन y ऋण एक का वर्ग, ठीक है। तो देखिए यहां पर x दो माइनस एक्स एक कर दो या x एक माइनस एक्स दो कर दो, एक ही बात होती है, ठीक है। अब मैंने इसको आगे हल किया तो ये हमारे पास बन जाएगा वर्गमूल के अंदर x का वर्ग धन एक ऋण दो एक्स और यहां पर बनेगा y का वर्ग धन एक ऋण दो वाई, ठीक है। तो यहां पर आ गया वर्गमूल के अंदर x का वर्ग धन y का वर्ग ऋण दो एक्स ऋण दो वाई धन दो, ठीक है, एक धन एक। अब उसने क्या बोला है हमें कि ये जो दूरी अक्षों से दूरियों का योग और इसके दूरी के बराबर है, मतलब ये हो गया कि x धन y बराबर PA, और PA का मान हमें दे रखा है वर्गमूल के अंदर है, x की घात दो धन y की घात दो ऋण दो एक्स ऋण दो वाई धन दो।
ठीक है? तो अब मैंने क्या करा, दोनों तरफ़ वर्ग कर दिया मतलब x धन y का हमने वर्ग कर दिया इधर तो इधर क्या आ जाएगा, x का वर्ग धन y का वर्ग, वर्गमूल हट जाएगा, माइनस दो एक्स माइनस दो वाई धन दो। अब इसको हल कर देते हैं, x का वर्ग धन y का वर्ग धन दो एक्स वाई आएगा, बराबर। यहाँ पे x का वर्ग धन y का वर्ग ऋण दो एक्स ऋण दो वाई धन दो, और ये देखो ये कट गया, ये कट गया। तो हमारे पास जो मान बचा, इसमें क्या करेंगे हम, इसको इधर ले आते हैं। ये मेरे पास दो एक्स वाई, तो ये आएगा धन दो एक्स धन दो वाई, और यहाँ पे ले लेते हैं हम धन दो ले लिया, तो यहाँ पर दो धन दो कर दिया। एक्चुअली क्या करा मैंने, इन दोनों को इधर ले गया मैं, और मैंने दो दो दोनों तरफ़ जोड़ दिया। इससे क्या होगा, इस बात को समझते। अगर मान लीजिए मैंने यहाँ पे दो एक्स उभयनिष्ठ लिया, दो एक्स उभयनिष्ठ लिया तो वाई धन एक बचेगा मेरे पास, और धन अगर मैंने यहाँ पे दो उभयनिष्ठ लिया तो मेरे पास यहाँ पर जो बचेगा वो y धन एक बचेगा बराबर चार। तो यहाँ पे मेरे पास क्या आ गया, दो एक्स धन दो एक में आ गया कोष्टक में, और दूसरा हमारे पास y धन एक दूसरे कोष्टक में आ गया, बराबर हमारे पास चार है। अब यहाँ से दो उभयनिष्ठ ले लो तो x धन एक गुणा y धन एक बराबर चार बटा दो, तो दो आ गया। तो हमारे पास जो मान आया वो कुछ ये आ गया, तो ये बिंदु पथ हो जाएगा। ठीक है, तो हम विकल्प में देख सकते हैं यहाँ पर कि P का बिंदु पथ का समीकरण क्या आएगा, x धन एक गुणा y धन एक बराबर दो। बी विकल्प जो है हमारा वो सही उत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो मुझे उम्मीद है आपको सवाल समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।